थाना प्रभारी रांची सहदेव रामसाहू ने बताया कि किस जुलाई की शाम विश्वस ने मुगबिर से सूशना मिली कि समुधायक भवन बापुनगर के पास अकाश सोनकर राज सोनकर नशा करने वालों को नशीली दवाई के इंजेक्शन बेच रही है सूशना पर दबिश देते हुए बापुनगर समुधायक भवन के पास अकाश सोनकर राज सोनकर भवन के पास खड़े दिखे जिसमें पुलिस को देखकर राज सोनकर भाग गया वही गिरबंदी कर अकाश को पकड़ा गया उक्तर नशीली इंजेक्शन के संबंद में पुछताच कर आकाश निवासी गनेश गंज स्कूल के सामने बड़ा पत्थर से सौ रुपए में एक सैट के हिसाब से खरीदना एवं नशा करने वालों को दो सौ रुपए में बेचना बताया आरोपिया काश निवासी बापुनगर रांजी के कबजे से उक्तर नशीले इंजेक्शन सब्त करते हुए गिरफ्तार ही की गई पीबीसी के लिए जबलपुर से रिशीरा चक के रेपोर्ट सुच्ण संकलान को सक्री करें इस प्राड़ से निदेश स्रीमान की द्वारत दिया गया है इसी सिल्सेले में कर रांजी पुलिस को बहुत बड़ी सब्ता मिली है एक आकास सोनकर है बापुनगर में उसके कप्चे से दो सो सी सी नसीले इंजेक्शन जब किये गए है और उस पर कड़ी कार भी की है उसे पूस चाज किया गया तो उसने राजू सोनकर का नाम बताया है के साथ में दूनों भेशते देखे कि राजू मौके से बग गया है यकि प्रथम सुचना पत्र में उसका नाम है और आकास ये तीनों शक्री बनमास के खिलाब हमने प्रत्रम सुच्छा पत्र दज़ करके और ये कारोपी बिट्टार किये हैं और नियाला भेजा गया है।